Hey what's up guys this is Sanjiu and welcome back to again my YouTube channel So guys आज़ के इस वीडियो में मैं एक और आपको loan application के नाम बताने जा रहा हूँ जहां से guys आप ले सकते हो बहुत easily loan ठीक है और बहुत ही कम documents में loan तो guys अगर आपको loan चाहिए तो ये वीडियो पूरा आखरी तक देखते रहना step by step guys मैं आप पो बता दू loan लेने से पहले कुछ बातों का ध्यान रगना अगर आप loan का time पे repayment कर सकते हो तभी loan के लिए apply करना otherwise आप बिल्कुल भी loan के लिए apply मत करना अगर आप loan का EMI time पे नहीं भर सकते हो तो और सही मैं कोई emergency हो तभी loan के लिए apply करना ठीक है अपने personal use के लिए कोशिस करना आप loan ना लो और guys कोई भी loan application आपको loan देने से पहले processing fees या फिर security money के नाम पे एक भी रुपया माँए तो बिल्कुल भी मत देना तो चलिए दोस्तों अब आपको लेके चलता हूँ play store पर और दिखाता हूँ कौन सा है ये loan application so guys आज की इस वीडियो में मैं इसी application का review करने वाला हूँ इस application का नाम है fair sent pocket loan ठीक है 3.4 की rating है और 100k प्लस इस application के downloads है 3.4 की rating है 100k प्लस इस application के downloads है guys यहाँ पे see all reviews करके आप reviews होगरे पढ़ सकते हो rating होगरे देख सकते हो then आप loan के लिए apply कर सकते हो चलिए guys आप about section में चलते हैं जानते हैं इस application के बारे में so guys यहाँ पे आप देख सकते हो loan amount 25,000 से लेके 60,000 रुपय आप इस application से ले सकते हो loan tenure 3 महिनी से लेके 6 महिने तक का बनता है instant approval है 24 जन्टे के अंदर-अंदर आपके bank account में यह लोग loan का पैसा भेज देते हैं अंदर-अंदर income आपका 18,000 पर मन्त होना चाहिए good credit history होना चाहिए salaried और self employee citizen of India मतलब आप salaried हो या अगर आप एक self employee हो अगर आप Indian citizen हो तो आपको loan मिल जाएगा ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको यहाँ पे salaried होना ही जरूरी है ठीक है यहाँ पे लिखा हुआ है कुछ details आप यह सारी चीज़े पढ़ सकते हो ठीक है यह इन्होंने मुझे ऐसा लग रहा है कि example देके समझाया है कि इतने दिन का loan लोगे तो इतने दिन का टेनूर बनेगा यह वो यह सारी चीज़े इन्होंने समझाया है ठीक है इंट्रेस्ट रेट होगर है आप यहाँ पे देख सकते हो सब कुछ यह सब इंट्रेस्ट रेट होगर है हर चीज़ यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा ठीक है तो इस अप्लिकेशन से आप इजली loan के लिए apply कर सकते हो हाला कि NBFC registered application ने तो साड़े बड़े cities में तो loan देगी बड़ गाईज एक बार आप चेक कर लेना कि आपके city में यह application loan देती है कि नहीं देती है बाकी यहाँ पे इनका mail है और customer care number है आपको कोई भी दिख्कत हो loan मिलने में तो इन से आप संपर्क कर सकते हो ठीक है गाईज मैं आपको पता दू अगर इस application से loan मिलने में आपको कोई भी दिख्कत हो तो मेरे वीडियो के description में लिंक है true balance application का true balance application आप मेरे इस वीडियो के description के देगे link से download कर सकते हो और level up loan ले सकते हो true balance application में दो तरह के loan होते है एक cash loan होता है एक level up loan होता है cash loan के लिए हो सकता आपको bank statement देना पड़े क्योंकि वहाँ पे आपको ज्यादा loan मिलता है लेकिन दोस्तों अगर आपको level up loan चीए तो कोई bank statement नहीं कोई salary slip नहीं सिर्फ आधार card pen का डालना और mintों में आपको level up loan मिल जागा true balance application से हाला कि starting में थोड़ा कम level up loan मिलेगा लेकिन जैसे ऐसे आप loan क payment करते जाओगे आपका level बढ़ता जाएगा और total एक लाग रुपा तक का आप level up loan ले सकते हो true balance application से so guys true balance application का link है मेरे इस वीडियो के description में download करो और loan के लिए apply कर दो अगर आपको चाहिए तो interest rate मैं आपको बता दू थोड़ा बहुत true balance application का ज्यादा है बट एक चीज अच्छ लुड़ो में तब तक के लिए जया हिन वंदे मातरम